इस वीडियो में है क्लास टेंथ की EXERCISE 4.2 का क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन में दिया है find two consecutive positive integers sum of whose square is 365। हमें ऐसे दो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स फाइंड करने हैं जिनके स्क्वायर का सम 365 होता है। सो, इसका सॉल्यूशन स्टार्ट होता है यहां से। कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स ये क्या होते हैं गाइज? ये सिंपली काउंटिंग होती है हमारी। अगर हमारा एक नंबर, मान लो हमारा एक नंबर होगा 5, तो ऑटोमेटिकली हमारा सेकंड नंबर क्या हो जाएगा 5 प्लस में 1। तो हमें दो नंबर फाइंड करने हैं, तो यहां पर मैं लिखूंगा let the consecutive integers be, मान लेते हैं एक इंटीजर होगा हमारा x, तो दूसरा क्या हो जाएगा अपने आप में x प्लस में 1। अब हमें क्वेश्चन में दिया है कि जो हमारे दो नंबर्स हैं इनके स्क्वायर का सम किया जाए, तो इनके स्क्वायर्स का सम करेंगे। हमारा पहला नंबर है x, इसका स्क्वायर करेंगे, प्लस का साइन लगाएंगे। हमारा दूसरा नंबर है x प्लस में 1, इस पे भी स्क्वायर का साइन लगाएंगे, स्क्वायर करेंगे मतलब। तो हमारा पहला और दूसरा नंबर इनका स्क्वायर करके हमने कर दिया इनका सम, यानी कि कर दिया ऐड, तो ये हो जाता है 365 के इक्वल। सो इक्वल्स टू में यहां पर रख देंगे 365। अब सिंपली यहां से हम एक QUADRATIC EQUATION बनाएंगे, तो हमारी एक्स स्क्वायर वाली टर्म एज इट इज आएगी, इसके बाद प्लस का साइन आ जाएगा। यहां पर आप देख सकते हो ये किस फॉर्म में है, a प्लस बी के होल स्क्वायर की फॉर्म में है, और इसका फॉर्मूला होता है a plus b whole square. इसका फॉर्मूला होगा a square plus b square plus two a b. ये आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा। X प्लस वन का होल स्क्वायर, इस पर ये फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, तो ये इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा x का स्क्वायर प्लस में 1 का स्क्वायर प्लस में 2 मल्टीप्लाई में x मल्टीप्लाई में 1 इक्वल्स टू में 365। सिंपली इस वाले ब्रैकेट पे हमने ये फॉर्मूला अप्लाई कर दिया तो आ गया एक्स स्क्वायर प्लस में 1 स्क्वायर प्लस में 2 मल्टीप्लाई में एक्स मल्टीप्लाई में 1, यानी कि टू ए बी। आगे सोल्व करेंगे तो यहाँ पर है एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर, दोनों को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। इसके बाद आएगी एक्स वाली टर्म, यहाँ पर 2 को पहले 1 से मल्टीप्लाई करेंगे, टू वन ज़ा हो जाएगा 2, उसके बाद एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स। सो इन तीनों को मल्टीप्लाई करने पर आएगा टू एक्स, इसके बाद हमारी एक्स वाली टर्म आएगी तो ये आ गया हमारा टू एक्स, इसके बाद 1 का स्क्वायर करेंगे तो 1 ही रहेगा, तो ये आ गया प्लस में 1। सबसे पहले हमने x square plus x square को ऐड किया तो आ गया हमारा टू एक्स स्क्वायर। इसके बाद हमने इन तीनों को 2 मल्टीप्लाई में एक्स मल्टीप्लाई में 1 किया तो ये आ गया टू एक्स, और 1 का स्क्वायर ये 1 है यहाँ पर, इसका स्क्वायर किया तो ये आ गया 1, 1 का स्क्वायर 1 ही होता है, यानी इस साइड वाली सभी टर्म्स को हमने कर लिया सोल्व। दूसरी साइड क्या है, 365 इसको इस साइड में लेके आएँगे तो ये हो जाएगा माइनस का 365 दूसरी साइड में प्लस था, इस साइड आगे हो गया माइनस में, और इक्वल्स टू में कुछ भी नहीं बचा दूसरी साइड तो आ जाएगा ज़ीरो। आगे सोल्व करेंगे तो two x square as it is plus का टू एक्स भी एज it is, यहाँ पर है वन माइनस में थ्री सिक्सटी फाइव, वन में से थ्री सिक्सटी फाइव को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस में थ्री सिक्सटी फोर। छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस किया जा रहा है तो माइनस में आएगा 364 और इक्वल्स टू में ज़ीरो एज it is. आप सिंपली देख सकते हो यहाँ पर टू है, यहाँ पर टू है और 364 भी टू के टेबल में आता है। तो इस इक्वेशन से हम टू कॉमन ले लेंगे। टू कॉमन लेने के बाद हमारी इक्वेशन क्या आएगी, एक्स स्क्वायर प्लस में आएगा एक्स, उसके बाद माइनस का sign as it is. Two के टेबल में 364 कब आता है कैलकुलेट कर लेते हैं। टू वन ज़ा टू, यहाँ पर बचेगा वन, वन के पीछे सिक्स लगाएँगे तो हो गया सिक्सटीन। टू के टेबल में सिक्सटीन कब आता है, एट ज़ा पर, उसके बाद यहाँ बचेगा फोर, तो टू के टेबल में फोर आता है टू ज़ा पर। सिंपली आप 364 को टू से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा 182, इसके बाद इक्वल्स टू में ज़ीरो एज it is. अब ये आ गई हमारी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करते हैं। फैक्टराइजेशन मेथड अप्लाई करेंगे, उसके लिए हमें पता होना चाहिए ए की वैल्यू, बी की वैल्यू और सी की वैल्यू। तो आप सिंपली देख सकते हो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वन, तो ए की वैल्यू हो गई वन, बी की वैल्यू यानी कि एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पर वन है तो बी की वैल्यू भी वन हो जाएगी, सी यानी कि 182 माइनस का 182 आ जाएगा यानी कि हमारी कांस्टेंट टर्म। सो सी की वैल्यू आ गई 182 माइनस में। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, ए की वैल्यू से सी की वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे। सो वन से माइनस वन हंड्रेड एटी टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो 182 ही रहेगा। अब जो भी हमारा 182 आया है, ठीक है, प्लस में रखेंगे इसे, अभी 182 आया है, इसके फैक्टर्स करेंगे। फैक्टर्स यहाँ पर मैं जल्दी से कर देता हूँ। ये हो गए 182 के फैक्टर्स। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए b की वैल्यू यानी कि 1। तो आप सिंपली यहाँ पर देख सकते हो 2 से 7 को मल्टीप्लाई करेंगे 14, 14 यहाँ पर है 14, यहाँ पर है 13, 14 से 13 को माइनस करें। अगर मैं यहाँ पर लिखूं 14 माइनस में 13 तो ये आएगा 1, और अगर यहाँ पर मैं मल्टीप्लाई करूं 14 में मैं मल्टीप्लाई करूं माइनस में 13 को तो ये आ जाएगा माइनस का 182। यानी बिल्कुल सिंपली जब हम इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो जो ये x है इसके साथ जो हमारा वन कोफिशिएंट है उसकी जगह पर पुट कर देंगे 14 माइनस में 13। तो सॉल्व करते हैं इक्वेशन को। फर्स्ट टर्म हमारी एज it is, इसके बाद प्लस का साइन आ जाएगा, ब्रैकेट लगाएँगे, x का कोफिशिएंट होता है वन, x के साथ वन मल्टीप्लाई होगा, वन की जगह हम वैल्यू पुट करेंगे 14 माइनस में 13, ये आ गया हमारा 14 माइनस में 13 और x यहाँ पर एज it is. इसके बाद वाली टर्म हमारी एज it is आ जाएँगी, तो ये आ गया minus one hundred eighty two equals to में ज़ीरो। यहाँ से रब कर लेते हैं, इक्वेशन को आगे सोल्व करेंगे यहीं पर। ये जो भी हमने किया था राइट हैंड साइड में, ये सभी हमारा रफ वर्क था। आगे सोल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर वाली टर्म हमारी आएगी एज it is. इसके बाद क्या है, x को हम 14 में मल्टीप्लाई करेंगे, x को 14 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 14x। इसके बाद यहाँ पर x को माइनस थर्टीन में मल्टीप्लाई करेंगे, ये माइनस में ये प्लस में, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, और x को 13 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का थर्टीन एक्स। इसके बाद minus one hundred eighty two as it is और इक्वल्स टू में ज़ीरो। अब सिंपली स्टार्टिंग वाली दो टर्म है, इनमें से कॉमन लेंगे। कॉमन यहाँ पर क्या आ रहा है आप देख सकते हो, यहाँ पर भी एक्स है, यहाँ पर भी एक्स है, तो एक्स कॉमन ले लेते हैं। एक्स कॉमन लेने के बाद बचेगा क्या, एक्स स्क्वायर में से एक एक्स बाहर आ गया तो एक एक्स अंदर ही बचेगा, प्लस का साइन लगा लेंगे। इसके बाद फोर्टीन एक्स में से एक्स कॉमन ले लिया तो बचेगा यहाँ पर फोर्टीन। अब सिंपली यहाँ पर आगे क्या कॉमन लेंगे, इन दोनों टर्म्स में से भी कॉमन लेना है, यहाँ पर भी माइनस है, यहाँ पर भी माइनस है, तो सबसे पहले माइनस साइन कॉमन ले लिया। इसके बाद 13 के टेबल में 13 तो आता ही है, 182 भी आता है 14 पर, तो कॉमन आ जाएगा माइनस का 13। माइनस थर्टीन कॉमन लेने पर इसमें से माइनस थर्टीन कॉमन ले लिया तो बचेगा यहाँ पर x, ये आ गया x। इसके बाद प्लस का साइन आएगा क्योंकि ये माइनस तो हम कॉमन ले चुके हैं, ये भी ये भी कॉमन ले चुके हैं माइनस। थर्टीन के टेबल में अब 182 आता है 14 पर, सो यहाँ पर आ जाएगा 14 और इक्वल्स टू में जीरो। अब सिंपली यहाँ पर है x, यहाँ पर है माइनस थर्टीन, इनको इकट्ठा लिख देंगे तो ये आ गया x minus में थर्टीन। इसके बाद क्या है x plus fourteen, x plus fourteen, इनको इकट्ठा लिख देंगे, एक ब्रैकेट में कॉमन आ जाएगा ये x plus में फोर्टीन और इक्वल्स टू में जीरो। इन दोनों ब्रैकेट्स में से x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे x minus thirteen equals to में रखेंगे जीरो, कॉमा लगाएंगे, यहाँ पर है x plus fourteen, इसके भी इक्वल्स टू में रखेंगे जीरो, सो इक्वल्स टू में यह आ गया जीरो। x की वैल्यू फाइंड करेंगे यहाँ से, x की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमारा x as it is आएगा, जो माइनस का थर्टीन है इसको दूसरी तरफ भेजेंगे, दूसरी तरफ ये हो जाएगा प्लस का थर्टीन, सो x की वैल्यू आ गई हमारी थर्टीन। इसके बाद यहाँ से भी x की वैल्यू फाइंड करेंगे, सो यहाँ पर हमारी x की वैल्यू आएगी माइनस का फोर्टीन, फोर्टीन यहाँ पर प्लस में है, दूसरी साइड भेजेंगे तो माइनस का, ये आ गई हमारी x की सेकंड वैल्यू। हमें दो पॉजिटिव इंटीजर्स फाइंड करने थे, यानी जो हमारी माइनस में x की वैल्यू आई है इसको हम रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि ये माइनस में है, हमें पॉजिटिव फाइंड करने हैं। तो जो हमारी ये इक्वेशन है, ये कंडीशन है, इसके अकॉर्डिंग हमारा करेक्ट x की वैल्यू क्या होगी थर्टीन। जो हमारा ये x हमने लेट किया था इसकी वैल्यू हो गई थर्टीन और x plus one, thirteen plus one हो जाएगा फोर्टीन, यानी हमारे जो दो इंटीजर्स हमें फाइंड करने थे वो हो जाएंगे एक तो थर्टीन और एक थर्टीन प्लस वन यानी कि फोर्टीन। तो यहां पर लिखेंगे hence the two integers are thirteen and thirteen plus one equals to में फोर्टीन। जो हमें दो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स फाइंड करने थे उनमें से एक हो गया हमारा थर्टीन और एक हो गया थर्टीन प्लस वन यानी कि फोर्टीन। सिंपली थर्टीन और फोर्टीन ये हो जाएंगे हमारे आंसर्स।